नमस्कार दोस्तो अक्सर देखा जाता है अंडर आम्स में कई बार काला पन आ जाता है जिसके चलते आपको सर्मिन्यगी हो सकती हैं कई बार तो किसी एलर्जी या फंगल इंफेक्शन की कारण बगल में गांट पड़ जाती हैं आरम्स की ठीक से सफाई ना करने की कारण आप के साथ यह सब होता है अगर आप बीना आस्चीन की कपड़े नहीं भी पहनते हैं तब भी आपको अंडर आम्स की सफाई रखनी चाहिए कि इसकी वज़ा से कई की रोग हो सकते हैं इसके बालों को अगर समय पर ना कट आगा जाए और इसकी कालिमा को दूर न किया जाए तो आपकी खुपसूरती में धब्बा बन जाता है आईए जानते हैं इसकी करण और इसके उपाय के बारे में कालेपन के कारण डिले और मुलायम कपड़े पहने ज्यादा टाइट कपड़े पहने से अंडर आम्स में घरसन होता है जिससे तवचा को नुक्सान होता है कपड़े का फैब्रिक और उसमें इस्तमाल के अगया डाई आपकी तवचा को नुक्सान पहुचा सकता है मलमल या फिर खादी का कपड़ा आपकी इसकिन के लिए अच्छे होते हैं बालों की सफाई अंडर आर्म के नीचे बालों का उगना एक समान प्रक्रिया है इससे समय पर साप करना बहुत जरूरी है अगर इसकी सफाई ना की जाए तो बालों की करण बदबू तो निकलती है साथ ही यह हिस्सा काला भी पढ बन सकते हैं इसके लिए आलू निम्बू और खीरा लेकर इनका रस निकाल लीजिए और इसे अपने अंडर आर्म पर लगाए और 15 मिनिट के बाद चाप पानी से धो लें बेकिंग सोडा और पानी बेकिंग के पेश्चे अंडर आम को मसाज करें इससे वहां का रंग हलका पर जाएगा अगर आप इसमें रोज वाटर मिक्स करेंगी तो और अच्छा परिणाम आएगा इस तरह से आप अपने अंडर आम्स की कालापन को दूर कर सकते हैं अगर यह वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें अब मिलते हैं